दोस्तों नमस्कार, Ujjwal Lakshya यूट्यूब चैनल पे मैं नारायण प्रसाद देवांगन आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। आज के इस वीडियो क्लास में हम पांच प्रश्नों को हल करेंगे और पांच प्रश्न जो है काफी महत्वपूर्ण है। ये सभी सवाल जो है आपके द्वारा ही पूछा गया है, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं प्रश्न क्रमांक 21, 22, 23, 24 और 25, इन पांच सवालों को यहाँ पर हल किया जाएगा। अब यहाँ पर बता दें कि हमने वीडियो का शुरुआत में जो है प्रश्न क्रमांक 21 को क्यों लिए हैं। इसका मतलब यह है कि आपके द्वारा जो सवाल भेजे जा रहे हैं उसका यह जो है 21वां नंबर का सवाल है। हमने इस सीरीज के अंतर्गत अनेक वीडियो डाल दिए हैं, जिसके अंतर्गत प्रश्न क्रमांक 1 से लेकर 20 तक की वीडियो को आपको अवश्य देखना चाहिए, जिसमें काफी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, काफी उलझे हुए प्रश्न हैं, जिसको बहुत ही सरलता से बताया गया है। तो जितने भी विद्यार्थी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं वे सभी जो है उन वीडियो को अवश्य देखिए। वे सभी वीडियो जो है इस प्लेलिस्ट में मिल जाएगा और प्लेलिस्ट का जो लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर है। अब हम आज जो है प्रश्न क्रमांक 21 से लेकर 25 तक के प्रश्नों को हल करेंगे, जिसमें यह भी देखेंगे कि इन प्रश्नों को किसने भेजा है और इन प्रश्नों को किस प्रकार से हल करना है। और आपको बता दें कि आपके पास भी यदि सवाल हो तो आप भी अपने सवाल को कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। वे सवाल जो है नवोदय परीक्षा के लिए होने चाहिए, ठीक है। तो इस प्रकार से आपकी तैयारी भी अच्छे से हो जाएगी, आपके डाउट भी यहाँ पर क्लियर होंगे। तो चलिए आज की वीडियो क्लास को शुरू करते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं प्रश्न है 10% वार्षिक ब्याज की दर से किसी निश्चित समय के बाद मूलधन और साधारण ब्याज का अनुपात 10:3 था। निवेश किए गए धन की अवधि कितने वर्ष की थी? यहाँ पर चूंकि ये जो है साधारण ब्याज के प्रश्न है, तो जैसा कि मैं हर वीडियो में बताता हूं, जब भी साधारण ब्याज की वीडियो आते हैं उसमें आपको करना क्या होता है, जब भी प्रश्न आपको मिले साधारण ब्याज के, पांच चीजों को आप तुरंत लिख दीजिए: मूलधन, दर, समय, ब्याज और उसके बाद साधा, उसके बाद जो है मिश्रधन, ठीक है। ये पांच चीजें आप लिख लीजिए। अब इतना लिखने के बाद आप प्रश्न को फिर से पढ़िए और प्रश्न में जो जो जानकारी दिया गया है उसको यहाँ पर हम लिखते जाएंगे। अब पढ़ते हैं 10% वार्षिक ब्याज की दर, तो 10% क्या है? दर है। तो दर कहां पर है? यहां पर है, तो हमने यहां पर लिख दिया 10% वार्षिक ब्याज की दर, 10% वार्षिक, ठीक है। अब उसके बाद किसी निश्चित समय के बाद, किसी निश्चित समय के बाद अर्थात समय यहां पर नहीं दिया गया है, मूलधन और साधारण ब्याज का अनुपात 10:3 था। यहां पर ना तो मूलधन स्पष्ट दिया है ना तो ब्याज स्पष्ट दिया, लेकिन मूलधन और ब्याज के बीच में अनुपात दिया है। तो अनुपात का क्या अर्थ होता है? अनुपात जो है दोनों के बीच में तुलना है।
मूलधन और साधारण ब्याज के बीच में तुलना है। मूलधन और साधारण ब्याज का जो अनुपात दिया है दस अनुपात तीन, इसका मतलब यदि दस हिस्सा जो है मूलधन है तो तीन हिस्सा जो है क्या होगा, साधारण ब्याज होगा। अर्थात यदि दस रुपया मूलधन है तो तीन रुपया क्या होगा, साधारण ब्याज होगा। ठीक है, तो यहाँ पर चूंकि दर दे दिया है प्रतिशत में, इसलिए जो है मूलधन को सबसे पहले आप सौ रुपया मान लो। सौ रुपये मानने से गणना करना बहुत आसान होता है। अब जब मूलधन को आप सौ रुपये मान लिए, जैसे इसको हम सौ रुपये मान लिए, तो आपने देखा कि जब दस रुपये था तो साधारण ब्याज तीन रुपये होगा। अब यदि जो दस रुपये वो सौ रुपये बना दिए तो साधारण ब्याज क्या हो जाएगा, तीस रुपये हो जाएगा। तो यहाँ पर ब्याज में हो जाएगा तीस रुपया। ठीक है, अब ये हो जाएगा एक सौ तीस रुपया। अब यहाँ पर समय पूछा है, तो समय पूछा है तो कैसे ज्ञात करें? देखो, कुछ आपको जो है विशेष प्रकार के सूत्र लगाने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पर दर का मतलब क्या है? दर का मतलब होता है सौ रुपये के पीछे, चूंकि यहाँ पे वार्षिक दिया है, सौ रुपये के पीछे एक साल में जितना पैसा हम, जितना रुपया एक्स्ट्रा देते हैं वही दर कहलाता है। एक प्रकार से एक साल का ब्याज है ये सौ रुपये के पीछे। तो सौ रुपये में दस रुपया ब्याज, तो एक साल का ब्याज कितना हो गया, दस रुपया। अब टोटल ब्याज यहाँ पर देख सकते हैं तीस रुपये है। जब एक साल का दस रुपये तो कितने साल में तीस रुपये होगा ब्याज बताइए? दस, बीस, तीस, तीन साल में होगा। आप भाग करके देख लीजिए, तीस को भाग कर दीजिए किससे, दस से, दस एकम दस तिया, ठीक है, तो यहाँ पर हो जाएगा तीन वर्ष। अब ऑप्शन में देखिए कौन सा है, यहाँ पर क्लियर है। अब हम चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, उसको देखिएगा किसने भेजा है। इसको भेजे हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर कुणाल सोनी ने भेजा है। इनका भी प्रश्न बहुत ही बढ़िया है। प्रश्न है, एक गाय को रुपये सात सौ साठ में बेचने से उतना ही लाभ होता है जितना रुपये पांच सौ चालीस में बेचने से हानि होती है, तो उसका क्रय मूल्य क्या है? बहुत सामान्य सा प्रश्न है, लेकिन अपने शब्दों में ये उलझा दिया है। मान लीजिए ये जो है हमने गाय के लिए एक संकेत बना दिया। यहां पर कहा जाए, कहा गया है कि यदि हम इसको सात सौ साठ रुपए में बेचते हैं तो यहां पर लाभ होता है। कितना लाभ होता है? उतना ही लाभ होता है जितना यदि इसको पांच सौ चालीस में बेचे तो जितना हानि होता है। इसका मतलब यदि सात सौ साठ में बेचते हैं तो लाभ हुआ और पांच सौ चालीस में बेचते हैं तो हानि हुआ। अब दोनों के बीच में आप देख सकते हैं, इसमें यदि लाभ हो रहा है इसका मतलब क्या होगा, क्रय मूल्य इससे छोटा होगा, और यहाँ पर हानि हो रहा है इसका मतलब क्या होगा, क्रय मूल्य जो है इससे बड़ा होगा। तो यहाँ पर क्रय मूल्य है। अब देखिए यहाँ पर जितना भी क्रय मूल्य है उससे जितना हानि हो रहा है, अर्थात इसमें से जितना कम है जो पांच सौ चालीस है, उतना ही अधिक ये जो है क्या होगा, विक्रय मूल्य ये वाला होगा, ये वाला कौन सा, 760 वाला। तो आप देख सकते हैं ये जितना बड़ा है उतना ही बड़ा ये भी है, तो यहाँ पर दो हिस्सा हो गया, ठीक है। अब क्या करना, इस विक्रय मूल्य से इस विक्रय मूल्य को घटाना, तो 760 में से हम 540 को घटाएंगे तो हमें मिलेगा कितना, 220 रुपया। अब दोनों तरफ बराबर है, अर्थात जितना कम ये है उतना कम, उतना ज्यादा ये है, इसका मतलब दो हिस्सा हुआ, तो इसको हम दो से भाग करेंगे तो ये हो जाएगा 110। तो यहाँ पर जो अंतर आ रहा है ये आ रहा है 110 का, अर्थात इस क्रय मूल्य से ये 540 रुपया जो है 110 कम है, 110 कम है तभी तो इतना हानि हुआ ना भाई। और उसी प्रकार यहाँ पर जो है इस क्रय मूल्य से 760 जो है 110 ज्यादा है। तो अब जो है या तो इसमें से 110 को घटा दो, 760 में से मिल जाएगा क्योंकि यहाँ पर लाभ हुआ है, ये हानि हुआ है, ये विक्रय मूल्य है और ये हानि है, इन दोनों को जोड़ोगे तो भी मिल जाएगा। तो जोड़ते हैं तो यहाँ हो जाएगा 650, तो 650 ही इसका क्या होगा, उत्तर होगा। क्लियर है? अब चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए। सभी को बताइए कि Ujjwal Lakshya यूट्यूब चैनल के माध्यम से बहुत अच्छे नवोदय की तैयारी हो रही है, आप सभी जुड़िए और अन्य साथियों को भी जोड़िए। अब यहाँ पर देखते हैं प्रश्न क्रमांक 23, इसको भेजे हैं अंकित सोनी ने। प्रश्न क्रमांक 23 कहता है कि ए कोई काम 6 दिनों में कर लेता है, बी भी उसी काम को 9 दिनों में, यहाँ पर पूर्ण विराम का चिन्ह होना था। यदि दोनों मिलकर काम करें तो वही काम कितने दिनों में पूरा किया जाएगा। बहुत सिंपल सा सवाल है। हमने समय और काम के, समय और काम के 3 वीडियो बनाए हैं। क्या बनाए हैं? 3 वीडियो बनाए हैं, समय और काम बाय Ujjwal Lakshya। Ujjwal Lakshya आप जो है टाइप कीजिए, ठीक है। ये थोड़ा सा देखिए स्क्रीन जो है आगे सरक गया। Ujjwal Lakshya इस प्रकार से टाइप कीजिए, आपको सभी वीडियो मिल जाएंगे जो समय और काम से संबंधित है। उसको अवश्य देखना, अगर उसको देखे रहते तो इस प्रश्न को आपको भेजने की आवश्यकता नहीं पड़ती, चूंकि भेज दिए तो इसको हल करते हैं। यहाँ पर देखेंगे कि ए जो है 6 दिनों में काम करता है, तो ए जो है एक दिन में कितना काम करेगा, 1/6 काम करेगा। ये 6 दिन में काम करता है पूरा काम को, तो पूरा काम करता है 6 दिन, मान लीजिए इतना काम है, तो इसको करने के लिए जो है 6 दिन का समय लगाता है कौन, ए। अर्थात एक दिन का ये काम हुआ, दूसरे दिन का ये काम हुआ, तीसरे दिन, चौथे दिन, पांचवें दिन, छठवें दिन, अर्थात एक दिन में आप देख सकते हो टोटल 6 में से एक हिस्सा अर्थात 1/6 काम कर रहा है। उसी प्रकार जो बी है उसी काम को 9 दिनों में पूरा करता है, इसका मतलब एक दिन में 1/9 काम करेगा। अब जब दोनों मिलके काम करते हैं, ये जो काम था इतना ही बड़ा जो काम है, इसको जो है ये जब बी काम करता है तो 9 दिनों में करता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं जब ए काम करता है तो एक दिन में इतना काम करेगा, बी जो है इतना काम करेगा। अब दोनों मिलकर मिलकर करते हैं, इसका मतलब क्या होगा, इतना काम जो है बी भी करेगा, इतना काम ए भी करेगा। तो हमें क्या करना पड़ेगा, दोनों एक दिन में कितना काम करते हैं ये हमको पहले पता करना है। तो दोनों जब इसको हल करेंगे तो ये हो जाएगा, इसका एलसीएम हो जाएगा 18 और एक हो जाएगा 2। 18 कैसे हुआ, इसका एलसीएम निकालेंगे, नौ एक कम नौ, नौ दूनी अट्ठारह, अट्ठारह छह के पहाड़ा में आता है इसलिए यहाँ पे 18 हुआ। अब चूंकि 6 को हमने 18 किया तो जो एक है उसको भी हमको क्या करना पड़ेगा, छह तीन अट्ठारह हुआ तो एक को भी 3 गुना करना पड़ेगा। अब यहाँ पर 9 दो गुना हुआ, 18 हुआ इसका मतलब, तो इस एक को भी हमको 2 गुना करना पड़ेगा, तो तीन दो पाँच, पाँच बटे अट्ठारह। अब इसको आप पलट दो तो ये हो जाएगा अट्ठारह बटे पाँच। अब पाँच एकम पाँच, पाँच तीन पंद्रह, तीन शेषफल बचेगा तो ऊपर में आ जाएगा, और इस प्रकार से तीन सही तीन बटा पाँच दिन जो है इसका उत्तर होगा। क्लियर है? अब हम चलते हैं प्रश्न क्रमांक 24 की ओर, जिसमें बहुत ही अच्छा सवाल पूछा है अंकित ने। इसमें कहा गया है कि एक मछली के टैंक की लंबाई 40 सेंटीमीटर, चौड़ाई 40 सेंटीमीटर तथा ऊंचाई 50 सेंटीमीटर है। इसमें 50 लीटर पानी भरा है। इस टैंक को पानी से पूरा भरने के लिए कितना लीटर पानी और डालना पड़ेगा? ये जो है मापन वाले प्रश्न है और इसमें आपको माप पता होना चाहिए। तो क्या होगा देखिए, सबसे पहले देखिए ये जो है मछली का एक टैंक है, ठीक है, ये एक टैंक है जिसमें आप देख सकते हैं इसकी लंबाई, ये जो है लंबाई होता है, ठीक है, और ये अभी जो खींच रहा हूँ ये इसकी चौड़ाई है, और यहाँ पर देख सकते हैं ये जो लाइन है इसकी ऊंचाई है। तो जो लंबाई है वो 40 सेंटीमीटर है, चौड़ाई भी 40 सेंटीमीटर है, लेकिन ऊंचाई जो है 50 सेंटीमीटर है। तो सबसे पहले हमको इस बॉक्स में कितना पानी आ सकता है अधिक से अधिक, अर्थात इसकी धारिता कितनी होगी, ये पता करना होगा। तो इसको पता करने के लिए हमको इसका आयतन पता करना पड़ेगा। तो चूंकि आप देख सकते हैं सभी सेंटीमीटर में है ना भाई, तो इसका हमें सबसे पहले आयतन निकालना है। तो यहाँ पर लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई, अर्थात क्या हो जाएगा चालीस चालीस सेंटीमीटर गुणा चालीस सेंटीमीटर गुणा पचास सेंटीमीटर, सभी में सेंटीमीटर लिखाएगा, ठीक है, अभी लिख नहीं रहा हूँ। अब ये हो जाएगा तीन बार शून्य आ जाएगा, इसकी इकाई में शून्य है, इसकी इकाई में शून्य है, इसकी इकाई में शून्य है, तो तीन बार शून्य आ गया, पांच चौक बीस और बीस चौक अस्सी, तो यहाँ पर अस्सी और आ गए। इसका जो गुणा करोगे तो यहाँ पर अस्सी हजार होगा, और चूंकि ये भी सेंटीमीटर में है, ये भी सेंटीमीटर में है, ये भी सेंटीमीटर है, तो उत्तर हो जाएगा घन सेंटीमीटर, ठीक है, अस्सी हजार घन सेंटीमीटर इसका आयतन है। लेकिन इसमें पानी कितना लीटर आएगा ये पता करना है। तो हमें यह पता करना पड़ेगा कि कितने घन सेंटीमीटर में एक लीटर पानी आता है।
तो यहाँ पर आपको बता दें, एक लीटर पानी जब आता है तो उसके लिए जो आयतन होता है एक हजार घन सेंटीमीटर की जरूरत पड़ती है। कितना? एक हजार घन सेंटीमीटर, ठीक है। अब यहाँ पर अस्सी हजार घन सेंटीमीटर है, जब एक हजार में एक लीटर आ रहा है तो अस्सी हजार में कितना होगा? अस्सी गुना बढ़ जाएगा, अर्थात ये भी क्या हो जाएगा, एक लीटर जो है अस्सी लीटर हो जाएगा। इसमें जो टोटल अस्सी लीटर पानी आएगा। अब अस्सी लीटर पानी आएगा, लेकिन पहले से इसमें क्या है, पचास लीटर भरा हुआ है, तो पचास भरा हुआ है तो अस्सी में से पचास को घटाएंगे, यहाँ पर बच जाएगा तीस, तो तीस लीटर पानी इसमें और भराएगा, ठीक है। आखिरी प्रश्न इस वीडियो का, उसके बाद आप लोग भी अपने प्रश्नों को कमेंट कीजिएगा, कमेंट आएगा तभी अगला वीडियो आएगा आपके प्रश्न के आधार पर, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं प्रश्न क्रमांक पच्चीस, पच्चीस में क्या पूछा गया है, इसको भी भेजे जो है अंकित सोनी ने भेजा है। रीमा आशा से चार वर्ष बड़ी है और आशा कविता से दो वर्ष बड़ी है। यदि कविता की आयु चालीस वर्ष हो, चालीस वर्ष है तो रीमा की आयु क्या होगी? तो ऐसे सवाल में सबसे पहले जो जो नाम आए हैं उसको सबसे पहले आप एक बार लिख दीजिए। आप देख सकते हैं यहाँ पर रीमा आया है, उसके बाद आशा आए हैं और आशा के बाद कविता आए हैं, ठीक है। ये तीनों नाम हम लिख दिए। अब प्रश्न को फिर से पढ़ते हैं। रीमा आशा से चार वर्ष बड़ी है, अर्थात ये जो रीमा है आशा से चार वर्ष बड़ी है। ये आशा जो है इससे जो है रीमा जो है चार वर्ष बड़ी है, ठीक है। और बोला जा रहा है कि जो आशा है, ये जो आशा है कविता से दो वर्ष बड़ी है, अर्थात इस कविता से ये जो आशा है वो दो वर्ष बड़ी है। अब उसके बाद यदि कविता की आयु चालीस वर्ष है, किसकी आयु दिया है? कविता की आयु ये दिया है चालीस वर्ष। कितना दिया है? चालीस वर्ष। तो रीमा की आयु क्या होगी अब बताइए। चालीस वर्ष है तो आशा का कितना हो जाएगा? कविता से दो वर्ष बढ़ जाएगा तो चालीस और दो हो जाएगा बयालीस वर्ष। अब इससे जो है चार वर्ष रीमा की आयु ज्यादा है तो बयालीस और चार क्या हो जाएगा? छियालीस वर्ष। तो ये इसका क्या होगा? उत्तर होगा। तो इतने सिंपल तरीके से जो है सभी सवालों को हमने हल किया। आपके पास भी कोई सवाल है तो कमेंट अवश्य कीजिए और Ujjwal Lakshya यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिए, बेल आइकन अवश्य दबाइए, क्योंकि यहाँ पर गणित के बहुत ही अच्छे कॉन्सेप्ट आपको सीखने को मिलते हैं। जुड़े रहिए चैनल से। नमस्कार।